हेलो बच्चों, welcome in my youtube channel. आज के वीडियो में हम देखेंगे कक्षा 4 अंक जगत यानी गणित का वार्षिक परीक्षा का प्रश्न पत्र जो आज था। इस वीडियो में पूरा प्रश्न पत्र हम हल करेंगे। वीडियो को पूरा देखें तभी आप सही से समझ पाएंगे। तो करते हैं प्रारंभ, देखते हैं। ये आपका है प्रश्न पत्र वार्षिक परीक्षा 2022 विषय गणित कक्षा 4 और आपका ये पूर्णांक है वो है 35। समय है इसका 2 घंटा और सभी प्रश्न करना अनिवार्य है। सर्वप्रथम एक जो पहला क्वेश्चन था उसमें थे वस्तुनिष्ठ प्रश्न। इसमें पहला प्रश्न है कि 400 यानी 400, 500, पाँच, फाइव हंड्रेड और एक सौ, वन हंड्रेड को जोड़कर लिखना था। तो जब हम इसको जोड़ेंगे चार सौ, पाँच सौ और सौ के लिए तो ये आपका हो जाएगा 1000। तो 1000 ये वाला विकल्प इसमें सही है। इसी प्रकार हम देखते हैं सवाल नंबर इसका दूसरा। ये कह रहे हैं कि संख्याओं 3, 6 तथा 12 का लघुत्तम समापवर्त होगा। लघुत्तम के लिए हम लासा कहते हैं। तो लघुत्तम निकालते कैसे हैं वो आप देख लीजिए। सर्वप्रथम आप देख रहे हैं ये प्रश्न संख्या 2 पढ़िए, हमने 3, 6, 12 इस तरह से लिख लेंगे। सबसे छोटी जो अंक होता है 2, उससे हम पहले संख्याओं को डिवाइड करेंगे। यदि 2 से डिवाइड नहीं होता है तो 3 से देखेंगे, फिर 5 से देखेंगे, इस तरह से हम आगे बढ़ते चले जाएंगे। यहाँ पर देख रहे हो 3 तो दो, दो से डिवाइड होता नहीं है, 6 होता है और 12 होता है। जो डिवाइड नहीं होगा उसे हम ऐसे ही लिख देंगे 3, और 6 के 2 से हम 6 से डिवाइड करेंगे 6 के लिए तो 2 3 या 6, 3 यहाँ लिख देंगे। 12 के लिए 2 6 12। अब आपका हो जाता है 3 3 6। अब भी 2 से डिवाइड हो रहा है 6, तो हम 2 से डिवाइड करेंगे, 3 ऐसे लिख देंगे, ये भी 3 ऐसे। 6 के लिए करेंगे तो तीन दो, दो तीन या छः। अब देख रहे हैं आप 3 3 3 हो जाता है। ये जो है 2 से डिवाइड नहीं होगा तो 3 से हम डिवाइड करेंगे। 3 से डिवाइड करेंगे तो तीन एकम तीन, तीन एकम तीन, तीन एकम तीन। अब इसका लासा कैसे निकालते हैं, जिन संख्याओं से हमने इसको डिवाइड किया है उन सबकी हम गुणा कर लेते हैं यहाँ पे, ठीक है। 2 गुणा 2 गुणा 3 बराबर इसका जो आंसर लिखेंगे वो लिखेंगे 12। तो इसका जो लघुत्तम समापवर्त है वो आपका 12 आ जाएगा। अब देखते हैं तीसरा सवाल, 21 और 28 का महत्तम समापवर्तक होगा।
अब महत्तम समावर्त के लिए हम कहते हैं मासा। कैसे निकालते हैं मासा वो आप समझ लीजिए। प्रश्न तीन है, सर्वप्रथम हम इक्कीस के फैक्टर याद करेंगे। हमें याद कर लेना है एक ही बार में इक्कीस के कितने होते हैं, पंद्रह के कितने होते हैं, बारह के कितने होते हैं ऐसे फैक्टर। तो इक्कीस के जो फैक्टर होते हैं वो तीन गुणा सात होते हैं, तीन सत्ते इक्कीस। इसी प्रकार अट्ठाईस के देखेंगे, दो दूनी चार, चार सत्ते अट्ठाईस, ये दोनों को फैक्टर हो जाते हैं। मासा निकालने के लिए क्या करेंगे, जिन संख्याओं का हम फैक्टर करते हैं उन फैक्टरों में कॉमन आना चाहिए। जो अंक कॉमन होता है वही इसका मासा कहलाता है। जैसे इसमें सात है और इसमें भी सात है, तो यही हमारा कॉमन मासा हो जाएगा सात। यदि दो और कॉमन होता तो दो सत्ते चौदह हो जाता। इस तरह से हम ये सवाल हल कर लेते हैं। अब इसके बाद देखते हैं सवाल नंबर इसका चार। यहाँ देखेंगे, कह रहे हैं कि पाँच बटे सात में से दो बटे सात घटाने पर मान होगा। तो प्रश्न चार ये है, पहले हम पाँच बटे सात लिखेंगे, माइनस घटाना है हमें दो बटे सात बराबर। इन दोनों में जो अंश है वो ऊपर वाला पाँच है, इसमें इसमें हर है सात, इसमें अंश दो है, इसमें हर सात है। जब दोनों के जो हर हैं वो समान हैं तो इसका जो लघुत्तम आएगा वो समान यानी सात ही आएगा। जब समान हर होते हैं तो लघुत्तम वही आ जाता है। इसके बाद देखेंगे घटाने के लिए पाँच माइनस तीन, पाँच में से तीन जाएगा तो आपके बचेंगे, पाँच में से दो जाएगा, दो है ये, पाँच में से दो जाएगा तो आपके बचेंगे तीन बटे सात, ऊपर तीन बटे तीन और नीचे सात बचे। आपका जो विकल्प है वो घास सही रहेगा इसका। अब देखते हैं इसका पांचवा सवाल, किसी वर्गाकार खेत की भुजा पच्चीस मीटर है तो खेत का परिमाप होगा पचास मीटर, पिचहत्तर मीटर, सौ मीटर और अस्सी मीटर। तो ये प्रश्न पाँच देख रहे हैं। कोई भी वर्गाकार खेत होता है तो उसके लिए हम क्या करते हैं, चार से भुजाएं गुणा कर देते हैं तो वो उस खेत का परिमाप निकल आता है। क्योंकि जो वर्गाकार खेत होता है उसकी सभी भुजाएं क्या होती हैं, सभी भुजाएं उसकी जो है बराबर होती हैं। ये वाली भुजाएं सभी बराबर होती हैं, देख रहे हैं आप। इसमें 25 सेंटीमीटर हमें भुजा दी हुई है, तो हम जब चार भुजा को यहाँ पे जोड़ लेंगे तब भी हमारा आंसर आ जाएगा। यहाँ पे चार गुणा पच्चीस कर देंगे तब भी हमारा आंसर आ जाएगा। तो चार गुणा पच्चीस करेंगे, पच्चीस की चार तक गुणा करेंगे तो पच्चीस चौका सौ वर्ग मीटर आंसर इसका आ जाएगा। इसका आंसर है गाखंड सही है। इसके बाद देखते हैं इसका नेक्स्ट सवाल।
अतिलघु उत्तरीय प्रश्न। पहला सवाल इसमें देखेंगे, तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या लिखो। तो तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या तीन बार हम नौ नौ लिख देंगे। इस प्रकार से किसी भी अंक की, मान लें हमने पाँच अंकों की सबसे बड़ी संख्या लिखनी है तो पाँच बार नौ नौ लिख देंगे, वो पाँच अंकों की सबसे बड़ी संख्या हो जाएगी। अब देखते हैं इसका सवाल नंबर दूसरा, संख्या ये देख रहे हो पाँच लाख तैतालीस हज़ार दो सौ सत्रह में पाँच का स्थानीय मान कितना है। तो ये पाँच हम देख रहे हैं, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हज़ार, लाख। पाँच का जो है हमारा वो लाख के स्थान पे है, तो हम कह सकते हैं कि पाँच का स्थानीय मान यहाँ पर पाँच लाख है। प्रश्न नंबर तीन, आठ के तीन अपवर्त लिखो जो बत्तीस से बड़े हों। तो आठ का पहाड़ा हम लिखते चले जाएंगे, बत्तीस से आगे देखेंगे हमारा फोर्टी एट होता है, ठीक है, इसके बाद फिफ्टी सिक्स होता है, सिक्सटी फोर होता है। तो ये आठ के अपवर्त हैं। अब देखते हैं इसका सवाल नंबर नेक्स्ट, सवाल नंबर इसका देखेंगे चार, भिन्न है पाँच बटे छः के समतुल्य ऐसी भिन्न लिखो जिसका अंश बीस हो। ठीक है, तो हम देखेंगे हमारी जो भिन्न है हमने लिख ली पाँच बटे छः, इसकी नेक्स्ट भिन्न हमें लिखनी है जिसका अंश बीस हो और हर तो अपने आप आ जाएगा। अब ये लिखेंगे कैसे वो आप देख लीजिए। हमें क्या करना पड़ेगा, बीस होगा तो पाँच की हम कितने से गुणा करें कि बीस आ जाए, अर्थात पाँच चौक बीस हो जाएगा। इसी प्रकार छः में भी हम गुणा करेंगे चार की, क्योंकि गुणा चार बटे चार से गुणा करेंगे, अंश में भी गुणा करनी है और हर में भी गुणा करनी है। तो हमारा जो आंसर आ जाएगा वो आप देख रहे हैं बीस बटे चौबीस आ जाएगा। अब देखते हैं इसका प्रश्न नंबर पाँच, आयत का परिमाप निकालना है। आयताकार बाग है कि लंबाई पिचासी मीटर है, चौड़ाई छप्पन मीटर है, तो बाग का परिमाप ज्ञात करना है। ये आपका आयत है, ठीक है, इसकी लंबाई और चौड़ाई दी हुई है। अब परिमाप का सूत्र क्या होता है, आयत का परिमाप सूत्र होता है दो इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई, या फिर लंबाई प्लस चौड़ाई को जोड़ें और दो से गुणा कर दें, या फिर लंबाई चौड़ाई को जोड़कर दुगना कर दें, आंसर आपका आ जाएगा। तो दो, यहाँ पर देखें लंबाई 85, चौड़ाई 56 है, दोनों को हमने जोड़ा तो आपका 141 आ जाता है। दो से जब गुणा करेंगे तो 282 वर्ग मीटर आंसर इसका आ जाएगा। अब देखते हैं इसका नेक्स्ट प्रश्न है लघु उत्तरीय प्रश्न। इसका पहला सवाल जो है, पांच अंकों की सबसे बड़ी संख्या में छह अंकों की सबसे छोटी संख्या को जोड़ो और योगफल को अंकों में लिखना है। तो हम हल यहाँ करेंगे, सबसे पहले पांच अंकों की सबसे बड़ी संख्या लिखेंगे। तो पांच अंकों की सबसे बड़ी संख्या लिखने क्या करेंगे, पांच बार हम नौ नौ लिख देंगे, ठीक है, नौ नौ हमने लिख दिया, ये हो गए। अब हम छः अंकों की सबसे छोटी संख्या क्या करेंगे, एक लिखेंगे, उसके बाद पाँच शून्य लगा देंगे।
ठीक है, ये संख्या हो जाए। इनको हमको जोड़ दें, जोड़ना है अब, तो ये जोड़ेंगे तो ये आपका नौ, ये जोड़ेंगे नौ, ये जोड़ेंगे नौ, ये जोड़ेंगे नौ और ये जोड़ेंगे नौ, वन। तो आप देख रहे हैं ये संख्या जोड़कर योगफल आएगा इसका। तो इसको जब अंकों में हम लिखेंगे तो देख लेंगे इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, यानी एक लाख निन्यानवे हजार नौ सौ निन्यानवे संख्या हो जाएगी। अब इसका देखते हैं नेक्स्ट सवाल दूसरा। ये कह रहा है कि एक गत्ते के डिब्बे में साबुन की पंद्रह टिकियाँ रखी जा सकती हैं। शैली दो हज़ार तीन सौ चालीस टिकियाँ गत्ते के डिब्बे में रखना चाहती है, उसे कितने डिब्बों की आवश्यकता पड़ेगी? तो यहाँ देखेंगे हल किसका, एक डिब्बे में रखी जाती हैं कितनी, पंद्रह टिकियाँ। अब दो हज़ार तीन सौ चालीस टिकियाँ कितने डिब्बों में रखी जाएंगी? तो हम क्या करेंगे, सीधा पंद्रह से भाग देंगे दो हज़ार तीन सौ चालीस को। ठीक है, पहले हम तेईस में भाग देंगे तो पंद्रह कम पंद्रह, तेईस में से पंद्रह जाएगा तो आठ बच जाएगा, चार उतार लेंगे चौरासी हो जाएगा ये। अब पंद्रह से चौरासी में भाग देंगे तो पंद्रह प्राय पचहत्तर होता है, यानी एट्टी फोर में से फिफ्टी सेवेंटी फाइव निकालेंगे तो नाइन बचेगा और ये शून्य उतार लेंगे। अब पंद्रह छक्का नब्बे होता है। कुल मिला कह रहे हैं कि एक सौ छप्पन, एक सौ छप्पन डिब्बों में रख सकते हैं। अब देखेंगे इसका सवाल नंबर तीसरा, तीन सौ पैंसठ किलोलीटर और पंद्रह लीटर को लीटर में लिखना है। तो क्या करेंगे, एक किलोलीटर बराबर एक हज़ार लीटर होता है, तो तीन सौ पैंसठ में, तीन सौ पैंसठ किलो लीटर में जो लीटर बनाएंगे तो एक हज़ार से गुणा कर देंगे। कुल मिला के जो आपका आ जाएगा तीन लाख पैंसठ हज़ार लीटर आ जाएगा और पंद्रह लीटर उसमें जोड़ देंगे तो तीन लाख पैंसठ हज़ार पंद्रह लीटर हो जाएगा। अब प्रश्न चार देखते हैं। पूजा की मम्मी प्रातः पाँच बजकर तीस मिनट पर सोकर उठती हैं, आधा घंटे बाद पूजा उठ जाती है। पूजा कितने समय उठेगी? तो आधा घंटा बाद छः बज जाएगा। अब वर्ष के उन महीनों के नाम बताओ जिनमें इकतीस दिन होते हैं, तो जनवरी है, फरवरी, मार्च, जुलाई, अगस्त, अक्टूबर, दिसंबर। ये महीने वो हैं जो इकतीस दिनों के होते हैं। तो ये था प्रश्न पत्र, आपने हल देखा। आशा करते हैं वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक नमस्कार।